सभी कैंडिडेट्स को मेरा नमस्कार। मैं Durgesh Yadav, CEO founder of DS platform. आप सभी iti instructor का क्वालिफाइड यानी स्कोर कोड जारी कर दिया गया था और स्कोर कार्ड जारी करने के बाद कुछ ट्रेडों का है जो स्क्रूटनी हुआ था। स्क्रूटनी का मतलब जिनका भी मेधा सूची में नाम आ रहा है, जैसा कि आप सभी को पता होगा जब नोटिफिकेशन आउट किया गया था फॉर्म अप्लाई के समय, उस समय बताया गया था कि सीट के सवा गुना स्टूडेंटों को जो है हम लोग सिलेक्ट करेंगे। सीट के सवा गुना डीवी सिलेक्ट डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए बच्चे सबको बुलाया जाएगा। तो उसी के अकॉर्डिंग, उसी के अनुसार जो है बच्चे को सीट के सवा गुना अधिक, सीट के सवा गुना अधिक बच्चे को है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जा रहा है, यानी उनका स्क्रूटनी हुआ है। और स्क्रूटनी के बाद बीटीएससी के तरफ से ये बताया जा रहा है कि आपको कोई स्क्रूटनी के बाद भी कोई ऑब्जेक्शन है, आपकी जो जो त्रुटियां हैं आप उसको Raise objection कर सकते हैं, आप उसको अप्लाई कर सकते हैं। तो पिछले दिनों में कुछ ट्रेडों का जो है स्क्रूटनी हुआ था और अभी एक नोटिफिकेशन आउट किया गया है बीटीएससी के तरफ से, जिसका हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर है, जिसमें कुछ ट्रेडों का जो है इसमें, इसमें कुछ ट्रेडों का जो है स्क्रूटनी किया गया है और जिनका भी मेधा सूची में नाम, मतलब मेधा सूची में आ, बन रहा है, उन सभी स्टूडेंटों का जो है स्क्रूटनी हुआ होगा। आप सभी अपना अपना चेक कर लीजिएगा बीटीएससी के साइट पर जाकर, बीटीएससी ऑफिस के ऑफिशियल साइट पर जाकर एक बार चेक कर लीजिएगा, यानी स्क्रूटनी हुआ होगा और स्क्रूटनी में कोई त्रुटि एरर होगा तो उसको Raise objection आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है। जैसा कि आप सभी देख सकते हैं ये सारा चीज, ठीक है। आपका Raise objection का डेट दिया है, कब दे, दिया है, पच्चीस छह दो हजार चौबीस से लेकर एक सात दो हजार चौबीस, यानी एक जुलाई तक आप Raise objection कर सकते हैं शाम के छह बजे तक, ठीक है, ये चीज, ठीक है। इसमें कौन कौन से ट्रेड वाले का स्क्रूटनी हुआ है, पिछले जैसे फिटर वगैरह का हुआ था, इसमें आप देख सकते हैं कि ये तमाम ट्रेडों का जो है स्क्रूटनी हुआ है। Mechanical, diesel, welder, plumber, foundry man, electrician, electronics mechanic, wireman, electrical, इन सभी तमाम स्टूडेंटों का, इन सभी तमाम ट्रेडों का जो है स्क्रूटनी किया गया है। और आप अपना अपना mobile number, date of birth है ना, और एप्लीकेशन नंबर, ठीक है, डालकर लॉगिन करोगे, डालकर लॉगिन करोगे तो उसमें जो है आप लोगों का ओटीपी आएगा, ओटीपी डालिएगा, ओटीपी डालिएगा तो जो है आप लोगों का वहां खुलेगा, यानी आप मेधा सूची में आपका आ रहा है, ठीक है ना, सीट के सवा गुना का अंदर मतलब आपका आ रहा है तो आपका स्क्रूटनी किया गया होगा।
और नहीं आ रहा है तो यानी आप merit list से बाहर है। अब ये फाइनल मेरा merit list नहीं है। इसके बाद डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में बहुत सारे ऐसे स्टूडेंटों को छाटेंगे ये लोग। स्क्रूटनी के बाद, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के बाद बहुत सारे स्टूडेंटों को छाटेंगे, क्योंकि इनके पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है, क्योंकि सीट के सवा गुना स्टूडेंट को बुला रहा है तो सवा गुना जो ये जैसे सौ सीट है तो 125 स्टूडेंट को बुला रहे हैं, तो सौ सीट पर सौ आदमी का जॉब मिलेगा, पच्चीस आदमी को तो छाटना है, है ना। तो वहां कहाँ छाटेंगे, कैसे छाटेंगे, तो डॉक्यूमेंट्स में छाटेंगे, दूसरा कोई ऑप्शन है नहीं, एग्जाम नहीं लेंगे, इंटरव्यू वगैरह है नहीं, है ना, तो वहाँ डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में ही छाटेंगे। तो याद रहे, जो भी आपका डॉक्यूमेंट्स है जेन्युइन होना चाहिए और डॉक्यूमेंट्स में हंड्रेड परसेंट सही होना चाहिए, तो ही आपका जॉब मिल सकता है, ठीक है। इन सब चीज पर अपना डॉक्यूमेंट्स को सही कीजिए, डॉक्यूमेंट्स पर पूर्णतः आप लोग ध्यान दीजिए और डॉक्यूमेंट्स को एकदम हंड्रेड परसेंट सही रखिए। इस पूरी नोटिफिकेशन में यही बताया जा रहा है कि आपकी जो ये <clears throat> आपकी जो इस समय स्क्रूटनी हम किए हैं किस बेस पर किए हैं, तो आपका आईटीआई का, जैसा कि हाँ वो बताए भी थे, है ना, हमारा जो बीटीएससी जो है बताया भी था कि हम जो है आप सीबीटी एग्जाम देते हैं तो सीबीटी का सीबीटी का 50 प्रतिशत अंक हम मतलब 50 परसेंट लेंगे, और यदि सीटीआई आप किए हैं तो इसका 30 प्रतिशत, ठीक है। आईटीआई का जो है, आईटीआई का बाबू, आईटीआई का जो है 20 प्रतिशत, इस तरीका से आपका ऐड करके जो है हम क्या किए हैं, ये आपका जो है मेगा सूची बनाए हैं आपका, ठीक है ना। लेकिन अभी बीटीएससी पिछली पिछली बार जो है फिटर वगैरह का हुआ है ना, उसमें बीटीएससी सिर्फ स्क्रूटनी किया है, इसको मतलब कटअप कितना गया है ये चीज जारी नहीं किया है। यहाँ की बीटीएससी को थोड़ा ये चीज करना चाहिए, लेकिन नहीं किया है। ये चीज थोड़ा सा खराब लग रहा है बीटीएससी के तरफ से। बीटीएससी को ये चीज करना चाहिए, कटअप जारी करना चाहिए, ठीक है। तो ये जो आपका इसी बेस पर जो है आप लोगों का जो है आ, स्कोर बना है और इसी तरीके से ये ये पूरे फॉर्म में यही बता रहा है। यदि आप दिव्यांग है वगैरह तो आप अपना सर्टिफिकेट लगा है तो उसका प्रॉफिट मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। सर्टिफिकेट ओबीसी में आते हैं चाहे एस सी में आते हैं तो सर्टिफिकेट लगाए हैं तो उसका प्रॉफिट मिलेगा, अदरवाइज जनरल में आपको डाल दिया जाएगा। यही सब चीज इस, इस पूरा नोटिफिकेशन में बताया जा रहा है। पूरा नोटिफिकेशन को आप बेहतरीन रूप से बेहतरीन रूप से पढ़ना है तो BTSC BTSC government dot in government dot in पर आप जाकर वहां से इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट नोटिस पर जाकर क्लिक कीजिएगा तो फर्स्ट तेरह आपका नोटिफिकेशन तेरह बयासी तेरह बयासी नंबर नोटिफिकेशन है, इसको डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हैं। बाकी जो हम बताएं यही है, बाकी कुछ नहीं है। जितना भी हम आपको समझाए वही नोटिफिकेशन में दिया जा रहा है। तो आप सभी से एक चीज कहेंगे कि आप लोग अपना अपना डॉक्यूमेंट्स को सही कीजिए, एकदम डॉक्यूमेंट्स में थोड़ा सा भी त्रुटि नहीं होना चाहिए, नहीं तो आप छट जाओगे, आपको जॉब नहीं मिल पाएगी ये चीज। चलिए सभी दोस्तों को जॉब मिले, ये मेरे तरफ से शुभकामना सभी दोस्तों को। चलिए जय हिंद सभी को।